Hello everyone, welcome to Abhimanu IAS. And in the series of UPSC CSAT Super 5, today we are going to discuss average. Last class में भी मैंने आप लोगों के साथ average डिस्कस किया था, आज फिर हम डिस्कस करेंगे average और आज मैं डिस्कस करने वाली previous year questions based on average. Okay, जिससे हमें पता चलेगा कि average पे हमने प्रैक्टिस तो करी है, बट क्या मेरी प्रैक्टिस इतनी है कि एग्जाम में जैसे क्वेश्चंस आ रहे हैं वैसे क्वेश्चंस मैं कर पाता हूँ, कर पाती हूँ। ओके, सो लेट स्टार्ट। सभी स्टूडेंट्स ना अपना पेन और कॉपी साथ में लेके बैठिए। जब भी आप वीडियो देखते हो उस केस के अंदर आपका कॉपी पेन आपके पास होना चाहिए, सो that कि कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनको आप नोट कर पाओ और क्वेश्चन को साथ साथ सोल्व भी कर पाओ। ओके, तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे स्क्रीन पे। फर्स्ट क्वेश्चन है, this question was asked in CSAT 2020। Average का क्वेश्चन है। हाँ जी, आई होप सभी को विजिबल है। क्या है हमारे पास? कंसीडर द फॉलोइंग डाटा। एक टेबल आपके पास गिवन है जिसके अंदर क्या है, average marks in English and average marks in Hindi. Girls and boys, this value is 9, this is 8, this is 8.8, okay, and this value is 8, this is 7 and this is x. Now the question is कि जो x है, x की वैल्यू आपको फाइंड आउट करनी है। हाँ जी, करिए कोशिश, सभी थोड़ा सा ट्राई करेंगे, सभी ट्राई करेंगे क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। अब जब भी हम average फाइंड आउट करते हैं तो कैसे करते हैं? We want the total sum of the values. अब जैसे यहाँ पे मार्क्स है तो मार्क्स का sum divided by number of students, तो क्या आ जाएगी आपके पास? average आ जाएगी। अब यहाँ पे हमारे पास क्या है, ऑलरेडी average गिवन है। अगर मेरे पास average गिवन है and I know the number of students, तो टोटल मार्क्स कैसे फाइंड आउट करेंगे? Average into number of students. Clear? तो अब ये छोटा सा कंसेप्ट यहाँ पे यूज होगा। क्या है हमारे पास में? हाँ जी, गर्ल्स हमें नहीं पता कितनी हैं, बॉयज हमें नहीं पता कितने हैं। In that case we have to consider some value. Let us say girls हमारे पास हैं जी एंड बॉयज हमारे पास हैं बी। क्लियर? अब अगर मैं बात करती हूँ टोटल की, तो total marks in English of girls, in that case total marks कितने होंगे? नाइन जी। ठीक है, सेम वे अगर हम बॉयज के मार्क्स देखें तो कितना हो जाएगा? एट बी। और average कैसे फाइंड आउट करते हैं? Divided by total number of students, that means girls plus boys, and this is given as 8.8। 8.8 given है हमारे पास में, ये कितना आ गया आपके पास? 8.8।
क्लियर? आप देखिए अगर मैं इसको सॉल्व करूँ तो मेरे पास वैल्यू क्या आ गई है, this is eight B, this is equal to eight point eight G plus eight point eight B. Girls को इधर लेके जाते हैं, this is zero point eight G, zero point eight B. G by B की वैल्यू क्या आ गई आपके पास, zero point eight by zero point two, that means four by one. Means कि हमारे पास में बॉयज और गर्ल्स की रेशियो यहाँ पे मिल गई है। अब इसका मीनिंग क्या हो गया, गर्ल्स कितनी है फोर, बॉयज कितने हैं one. But this is not the actual value, you can consider this value because क्योंकि हमने रिलेटिव वैल्यूज फाइंड आउट करनी है तो you can say this is four x, this is one x. ऐसे भी आप ले सकते हो, डायरेक्ट भी आप ऐसे कह सकते हो कि हाँ जी गर्ल्स मेरे पास कितनी है फोर, बॉयज कितने हैं। क्लियर? अब हमें ये वाली वैल्यू फाइंड आउट कर रहे हैं, तो कैसे फाइंड आउट करोगे एवरेज? अभी मैंने आपको बताया total marks divided by number of students. अब हिंदी के मार्क्स अगर हम देखें तो गर्ल्स कितनी है four, four into eight plus boys कितने हैं वन, और हिंदी की एवरेज कितनी है seven, that means seven into one divided by total, total means four plus one is equal to five. ये आ गया आपके पास thirty nine by five. Clear? So value will be, uh, this will be, uh, seven point eight, answer will be seven point eight. देखो कितने स्टूडेंट्स का करेक्ट है, जस्ट चेक, करेक्ट है। अब यहाँ पे एक दो पॉइंट है कि यहाँ तक का पॉइंट डायरेक्टली आपके माइंड में क्लिक किया या फिर जब मैंने आपको बताया उसके बाद में क्लिक किया, तो ये आएगा आपको प्रैक्टिस से। जितनी आप प्रैक्टिस करोगे जितने क्वेश्चंस पे उतना ही आपके, अ, माइंड के अंदर क्लिक करेगा पर्टिकुलर क्वेश्चन का लॉजिक कि ये पर्टिकुलर क्वेश्चन मैं कैसे सॉल्व करूँ। ओके, प्रैक्टिस मस्ट है। जब हम बात करते हैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड की, in that case practice is must. Yes, next question है that was asked in CSAT 2022, 22 का क्वेश्चन है। क्या क्वेश्चन है? The average weight of ABC is 40 kg, average weight of B D E is 42 kg and the weight of F is equal to B. Then what is the average weight of A B C D E F? अब to find out the average weight of A B C D E F, what we need? We need total of A B C D E F. हमें टोटल की जरूरत है। तो अब देखो क्या हम टोटल फाइंड आउट कर सकते हैं। अब यहाँ पे क्या गिवन है, एवरेज ए बी सी की, दैट मीन्स व्हाट कि A plus B plus C total three, three person है, फोर्टी को हम थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे, फोर्टी इंटू थ्री कितना आ गया आपके पास वन ट्वेंटी।
आगे क्या है, बी डी ई, तो यहाँ पे भी हम क्या कर सकते हैं, बी डी एंड ई। अगर हम इसका टोटल देखें तो कितना है, 42। अगेन 3 पर्सन, 3 के साथ आप मल्टीप्लाई करोगे, कितना आ गया आपके पास, 126। अगर हम टोटल देखें तो टोटल वैल्यू क्या आ गया आपके पास, A plus B plus C plus B plus D plus E is equal to yes 246। But हमें किसकी एवरेज चाहिए, A B C D E F की एवरेज चाहिए। अब यहाँ पे देखो जो बी है, बी 2 टाइम्स आ रहा है, और ये जो बी है, बी का वेट किसके इक्वल है, एफ के इक्वल है। That means in place of B I can put F. यहाँ पे इसकी जगह पे हम क्या लिख सकते हैं, एफ लिख सकते हैं। दैट मीन्स कि क्या हो गया, A plus B C plus F plus D plus E, this is 246। And now we can find out the average. Average कैसे फाइंड आउट करते हैं, this is 246, total number of person 6, कितना आ गया 41 केजी। तो your answer will be option C, 1 KG, 41 KG sorry. Clear? Next देखिएगा, हाँ जी, नेक्स्ट क्वेश्चन है 21 का। मैं यहाँ पे बता रही हूँ हर बार क्वेश्चन आ रहा है, देखो 20 के अंदर आया, 22 में, 21 के अंदर। अब 21 के अंदर जो क्वेश्चन था that was in the form of statement, direct question. देखो अब हमने यहाँ पे देखा 20 के अंदर टेबल की फॉर्म में क्वेश्चन आया हुआ था, है ना। 22 के अंदर डायरेक्ट था, 21 के अंदर स्टेटमेंट की फॉर्म में क्वेश्चन है। ओके, तो थोड़ा डिफरेंट फॉर्मेट आपको मिल सकता है एग्जाम के अंदर। क्या है, there are two classes A and B having 25 and 30 students respectively. In class A the highest score is 21 and lowest score is 17। ठीक है, अब यहाँ पे दो क्लासेस है आपके पास में, इसके अंदर है 25 स्टूडेंट्स और जो सेकंड क्लास है उसके अंदर आपके पास 30 स्टूडेंट्स। अब यहाँ पे स्कोर की अगर बात करें तो कह रहा है कि यहाँ पे 21 और 17, मीन जो स्कोर है वो 17 से 21 के बीच में है, और क्लास बी का स्कोर क्या है 30 एंड 22 के बीच में, दैट मीन्स 22 है 2 टू 30। क्लियर? अब इस डाटा से मुझे क्या इंफॉर्मेशन मिल रही है कि जो दो क्लासेस है उसके अंदर जो फर्स्ट क्लास है ए, उसके सभी स्टूडेंट्स के मार्क्स क्लास बी के स्टूडेंट से क्या है, कम है। क्लियर? अब आगे क्या है, कंसिडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट। एक और लाइन रह गई यहाँ पे, 4 students are shifted from class A to B, A से बी में 4 स्टूडेंट्स को शिफ्ट कर दिया।
ओके, जब शिफ्ट किया है तो यहाँ पे स्टेटमेंट क्या है, average score of class will be definitely decrease. अब हमने देखा कि भाई ये जो फोर स्टूडेंट्स है they are shifted in B and the score of all students in B was already more than 20, but the students which shifted in the class having the score less than 22, that means कि जो average है वो क्या होगी, कम होगी डेफिनेटली। दैट मीन्स कि average क्या हो जाएगी आपकी, यस लेस होगी, डिक्रीज होगी, डिक्रीज होगी। ओके, दैट मीन्स कि ये तो हमारा करेक्ट हो गया। अब सेकंड स्टेटमेंट देखते हैं, the average score of A will definitely increase. कह रहा है जो ए का एवरेज स्कोर है वो डेफिनेटली इंक्रीज होगा। अब ए का स्कोर इंक्रीज कैसे होगा? अगर यहाँ पे अब दो केसेस बन रहे हैं आपके पास में। केस वन क्या कहते हैं कि जो स्टूडेंट्स जिनके मार्क्स मिनिमम मार्क्स है, मिनिमम मार्क्स जिनके थे, जिनके थे वो जो फोर स्टूडेंट है, if they are shifted in B, in that case average will increase, average automatically increase होगी, ठीक है। बट जो सेकंड केस है वो ऐसा भी हो सकता है कि जिनके मैक्सिमम मार्क्स थे क्लास के अंदर, लाइक 21 मार्क्स थे जिनके, ठीक है, मैक्सिमम मार्क्स वाले फोर स्टूडेंट्स को अगर शिफ्ट कर दिया जाए यहाँ पे तो क्या होगा, डिक्रीज होगी। यस, मिनिमम मार्क्स वाले स्टूडेंट अगर शिफ्ट हो गए तो एवरेज इंक्रीज होगी, मैक्सिमम मार्क्स वाले स्टूडेंट्स हो गए, ठीक है। तो इस केस में दोनों चांसेस बन रहे हैं हमारे पास, दो केसेस बन रहे हैं, तो हम क्या कहेंगे, वो क्या कह रहे हैं, डेफिनेटली। डेफिनेटली का मीनिंग क्या होता है कि आपके पास में एक फिक्स वैल्यू आनी चाहिए, या तो यस या तो नो, बट यहाँ पे हमें दोनों मिल रहा है, तो हम क्या कहेंगे, this is not true. Now your question is which of the above statement is correct, so we will say statement first is correct only. Okay, yes, next देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, हाँ जी, 29 का क्वेश्चन है। 29 के अंदर आप देखो, अब क्वेश्चन के अंदर इस तरह का क्वेश्चन मैंने लास्ट क्लास में भी आप लोगों के साथ डिस्कस किया था, दिस इज इंपॉर्टेंट टाइप, और 19 में आई है, 20, 21, 22 में ये वाली टाइप नहीं आई, दैट मीन्स 23 में अगेन आपको मिल सकता है इस तरह का क्वेश्चन, है ना। अब देखो क्या है, द मीन मार्क्स। अब एक और पॉइंट, जब हम बात करते हैं मीन की, in your exam you get mean, जो कीवर्ड है आपको मीन मिल जाता है, या फिर क्या मिल जाता है यहाँ पे, एवरेज। बोथ आर सेम, हमेशा ध्यान रखो दोनों सेम है, कंफ्यूज नहीं होना कि हम मीन आ गया अब क्या करें, ये तो, अ, जो क्वेश्चन है, अ, स्टैटिस्टिक का क्वेश्चन आ गया, मीन है यहाँ पे, नहीं कुछ नहीं है, एवरेज और mean both are same here. अब यहाँ पे क्या कह रहा था, mean marks of 100 students are found 40, 40 मिला है। Later on it was discovered that the score was 53 and misread 83। जो स्कोर एक्चुअल था वो 53 था, बट मिसरीड क्या कर लिया है, 83। दैट मीन्स कि जो डिफरेंस है।
यहाँ पे, यहाँ पे जो डिफरेंस है एक्चुअल कितना है, 53, एक्चुअल एंड रॉन्ग कितना है 83, दैट मीन्स कि माइनस थर्टी का डिफरेंस आ रहा है, माइनस थर्टी का डिफरेंस यहाँ पे आ रहा है। और तो क्वेश्चन क्या है, the corrected mean corresponding to the corrected score, corrected mean बताओ। अगर हम कहें करेक्टेड वैल्यू, करेक्टेड वैल्यू आप फाइंड आउट कर सकते हो। अगर कहते हैं करेक्टेड मीन, तो करेक्टेड मीन आपके लिए कि देखो जो टोटल डिफरेंस है वो 30 का है और वो भी क्या हो रहा है, माइनस हो रहा है, माइनस हो रहा है। अगर हम बात करते हैं मीन की, एवरेज की, तो एवरेज के ऊपर कितने का फर्क पड़ा, minus thirty. Total number of students कितने हैं, 100, दैट मीन्स 0.3, माइनस 0.3 होगा। ओके, तो एक्चुअल क्या आएगा, जो आपके पास मीन गिवन है उसमें से आप क्या करोगे, इसको माइनस कर दोगे, तो the value will be 39 point. अब इसी क्वेश्चन को आप देखो ऐसे भी कर सकते हो, ये हो गया डायरेक्ट। इस क्वेश्चन को आप ऐसे भी कर सकते हो, देखो 100 स्टूडेंट्स है, टोटल वैल्यू कितनी है 40, एवरेज 40 है, दैट मीन्स कि टोटल अगर मैं बात करूँ तो टोटल कितना बन रहा है आपके पास में, दिस विल बी 4000, 4000 हो जाएगा। अब यहाँ पे डिफरेंस कितने का आ रहा है, 30 का, दैट मीन्स कि जो एक्चुअल है, एक्चुअल क्या होगा, 30 इसमें से कम कर देंगे, 30 कम करेंगे तो वैल्यू कितनी आ गई आपके पास में, यस 30 इसमें से कम करोगे तो ये हो जाएगा आपके पास में आ, 93 एक्चुअली हो गया। और जब एवरेज फाइंड आउट करोगे तो क्या करोगे, डिवाइडेड बाई 100, तो 39 point, again answer will be same. जो आपको बेटर लगता है मेथड वो आप, आप चूज कर लो, but this type is important. Clear. अब देखो 29 के अंदर ही 2000, सॉरी, 2019 के अंदर अगेन क्वेश्चन आया हुआ था एवरेज पे, दो क्वेश्चन थे। One question was in the form of ages, ages की फॉर्म में क्वेश्चन आया हुआ था। एजेस के अंदर रेशियो का क्वेश्चन मिलेगा या फिर आपको एवरेज का मिलेगा। एजेस में से भी हर बार क्वेश्चन आता है, तो एजेस का कंसेप्ट भी सभी ने क्लियर कर लेना है। ओके, हाँ जी, क्या है, a family has two childrens, two childrens along with their parents, parents that means father and mother. Okay, the average of the weights of children and their mother is 50 KG. Children, अब देखो दो चिल्ड्रन है, C1 children, child 1 and child 2 plus mother. Average given है, total number of person are 3, तो टोटल कैसे फाइंड आउट करोगे, इसको 3 से मल्टीप्लाई करोगे, सो 50 इंटू 3 150। आगे क्या गिवन है, the average of weight of children and their father is 52 KG. Children and father is 52 KG. Children दो, father, that means total 3 person, that means कि टोटल के लिए क्या करेंगे, 3 से मल्टीप्लाई करेंगे, इसको मल्टीप्लाई करोगे आप 3 से, कितना आ गया आपके पास में 150।
six. Clear? अब कह रहा है if the weight of father is 60 KG then what is the weight of mother. Mother का वेट बताओ। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि चाइल्ड वन चाइल्ड टू तो दोनों में है, अगर मैं इसको माइनस कर देती हूँ तो क्या आएगा मेरे पास? हाँ जी, mother minus father is equal to minus six. Father की एज कितनी गिवन है आपके पास में, सॉरी वेट कितना गिवन है 60, that means minus sixty is equal to minus six, तो मदर कितना आ गया 54। ओके, तो आंसर क्या आ जाएगा आपके पास, option D, option D 54 will be the correct answer. हाँ जी, अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि कैसे क्वेश्चंस एग्जाम में आपको मिल रहे हैं, तो आपको सभी तरह के क्वेश्चंस पे प्रैक्टिस करनी है। ये जो SUPER 5 Series है इसके अंदर हमारा मेन मोटिव यही है कि आपको step by step गाइड करना है कि कैसे प्रिपेयर करना है। 6 मंथ्स का टाइम है आपके पास में, आराम आराम से प्रिपेयर करो। नंबर सिस्टम सभी ने प्रिपेयर कर लिया होगा, आई होप सभी ने प्रिपेयर कर लिया होगा। नंबर सिस्टम काफी इंपॉर्टेंट है। सेकंड टॉपिक अभी जो हम कर रहे थे that is average. अब एवरेज भी आप देखो कितना इंपॉर्टेंट और कैसे क्वेश्चंस आ रहे हैं। अगर आपको लगता है हाँ इस तरह के क्वेश्चंस हम कर पा रहे हैं और एवरेज से जो जो टाइप्स बनती है क्वेश्चंस की वो हमें क्लियर है, then well and good. But हाँ practice is must, practice must है, ठीक है। क्वेश्चंस तो प्रैक्टिस करते रहो। दूसरा जो पॉइंट है कि हाँ अगर आपको लगता है कि मेरे एवरेज के सारे कंसेप्ट्स क्लियर नहीं है, क्योंकि एवरेज के अंदर सिर्फ यहाँ पे आप देख सकते हो एक ही टाइप नहीं है कि हाँ जस्ट एवरेज फाइंड आउट करो, नंबर पे बेस्ड क्वेश्चंस भी एवरेज में आ जाते हैं, एजेस पे भी आ जाते हैं, एवरेज से रिलेटेड डीआई भी आपको एग्जाम में मिल सकती है, एवरेज से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में, ठीक है। इवन इन 2018 जो क्वेश्चन था वो आपका लाइन ग्राफ पे बेस्ड आया हुआ था एवरेज पे। ओके, तो जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है वहाँ पे आप देख सकते हो, वो वाले क्वेश्चंस भी मैंने डिस्कस किए हैं। आ, 2020 से पहले के जो क्वेश्चंस है वो मैं सारे प्रीवियस ईयर के आप लोगों के साथ में डिस्कस कर चुकी हूँ, तो वहाँ से भी आप उसको चेक कर सकते हो। हाँ जी, तो अभी हम क्या डिस्कस कर रहे थे कि इस तरह से क्वेश्चंस एग्जाम में आ रहे हैं, आपने सभी की प्रैक्टिस करनी। अगर आपको लगता है मेरे कंसेप्ट्स क्लियर नहीं है, सीधा डिस्क्रिप्शन में माइक्रो वर्सेस का लिंक है, वहाँ से अपना टॉपिक उठाओ, प्रिपेयर कर लो। ओके, अगर आपको लगता है कि हाँ मेरा कंसेप्ट क्लियर है, देन वेल एंड गुड। और अगर आपको लग रहा है कि हाँ अभी नहीं पढ़ते तो यहाँ पे आप स्टॉप हो जाओ। 6 मंथ्स हैं, क्वालिफाइंग नेचर है, ये सिर्फ माइंड में नहीं रखना, थोड़ी थोड़ी प्रिपरेशन डेली शुरू कर दो। डेली 1 टू 2 आवर्स आपको डिवोट करने ही करने। नाउ इट डिपेंड्स कि हाँ अगर आपको लगता है कि मेरा मैथ्स अच्छा है, ठीक है, मेरा लॉजिकल रीजनिंग इंग्लिश अच्छा है, in that case you will, you should devote 1 hour daily. अगर आपको लगता है कि हाँ मुझे इन, अ, के अंदर ज़्यादा प्रॉब्लम है, मेरा वीक है ये वाला part, then you should devote 2 hours daily.
अगर आप 23 के अंदर पेपर दे रहे हो और आपको ये है कि हाँ साल बर्बाद नहीं करना है हमने, जो सी सेट है सी सेट मेरा क्वालिफाई होना चाहिए, then you should devote proper time on CSAT. हाँ जी, तो क्या बता रही थी मैं आप लोगों को, माइक्रोवर्सेस के बारे में हम बात कर रहे थे। यस, ये पर्टिकुलर जो लिंक्स हैं ये डिस्क्रिप्शन में आपके पास अवेलेबल है and you can join the micro course of average from here, both the links are available. Okay, same way अगर आपको सभी micro courses कोर्सेज देखने, in that case this links is also available, इसमें सभी माइक्रो कोर्स आपको दिख जाएंगे। ठीक है, हाँ जी, तो अभी हम डिस्कस कर रहे थे, this is the average. Average के अंदर फोर वीडियो लेक्चर्स अवेलेबल है, ठीक है, वेब नोट्स अवेलेबल आपके पास two and multiple choice question यहाँ पे आपको मिल रहे हैं four hundred thirty, three hundred forty one question. Okay, अब आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग है, अगर आपको लगता है कि मेरे कंसेप्ट क्लियर हैं, in that case practice with the multiple choice questions and these questions are in the format of test. Okay, हाँ जी, और अगर आपको लगता है कि नहीं कंसेप्ट क्लियर नहीं है, then in that case you can go through this video lectures. Four video lectures आपको यहाँ पे मिल रहे हैं। डन। हाँ जी, आप थ्री मिनट्स का ट्रायल भी ले सकते हो अगर आपके माइंड में कोई भी कंफ्यूजन है। जब आप इसका ट्रायल लेते हो, in that case you will get this micro courses in the actual format which you will get in actual. Okay, तो यहाँ पे देखो ये आपको मिल जाएंगे एवरेज के माइक्रो वर्सेस। हाँ जी, देखो यहाँ पे क्या आ रहा है, class lecture videos four, four lectures है और हर एक लेक्चर के साथ में भी फर्दर आपको एक ऑनलाइन टेस्ट अटैच है। ठीक है, टेस्ट आपको मिलेगा, साथ में ही आपको क्या मिल रहा है, यस टेस्ट यहाँ पे है, डन, साथ में pdf अटैच है क्लास की और वेब नोट्स अटैच है। Clear, these are the video lectures, these are web notes, web notes आप देख सकते हो। ओके, वेब नोट्स के बाद में yes these are the web notes, उसके बाद में आपके पास मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस, और ये जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस है ये आपको टेस्ट के फॉर्मेट में मिल रहे हैं। अगर कोई भी कंफ्यूजन है in that case you can comment in the comment section. Comment section में आप पूछ सकते हो कि हाँ जी किसी टेस्ट का सॉल्यूशन का इश्यू आ रहा है, या फिर आपको लगता है कि वीडियो लेक्चर्स मैं कैसे देखूं, ठीक है ना। कोई भी डाउट है regarding any microverse, I will say कि पहले खुद को एनालाइज करो कि क्या मुझे सिंगल सिंगल टॉपिक मैं प्रिपेयर करके कर सकता हूँ, कर सकती हूँ, या मुझे कंप्लीट। तो अभी मैं सजेस्ट करूँगी कि अभी हमारे पास में सिक्स मंथ्स हैं, सिलेबस को एक्सप्लोर करो, हर स्टेप पे हम आपको गाइड कर रहे हैं, एक एक टॉपिक को प्रिपेयर कर लो। ओके, आ, थोड़ा सा लोडिंग में यहाँ पे टाइम ले रही है, हाँ जी, थोड़ा सा यहाँ पे टाइम लग रहा है, लोड हो रहा है। तो इस तरह से आप देख सकते हो सभी। Clear, so it was all for today. हाँ जी, आज की क्लास के अंदर हम इतना ही डिस्कस करेंगे, नेक्स्ट क्लास के अंदर नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हम डिस्कस करेंगे। Done, yes, thank you.